शेवा ही मेरी पहचान शंकर सोनेजा रिष्टो.com इंडियाजी नमबर वन सिंधी ऑनलाइन मैट्रिमोनी असा वाट त्री रेजिस्टरेशन आहे नॉमिनल मेंबर्शिप चार्जेस आहें काउंस्लिंग भी प्रवाइड करना आहें असा सा हजारे सिंधी परिवार जोडेल आहें एड मेंबर जेलाएं त्री रिष्टो मीट एको कांफरेंस रूम वो भी रिफ्रेश्मेंट सांग गड़ तपको इंतिजार साजो ख़णो फोन एकांटेक कायो रिष्टो.com नमस्कार मैरा आजेश दलवानी आप देख रहे उल्लास लाइन बुलिटिन शहर की ताजा खबरे देखेने के लिए हमारे नीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें इन दिनों उल्लास नगर शहर में दुकानदारों और व्यपारियों को लगातार निशाना बनाया जा रहा है कभी उनके साथ मार पीट तो कभी लूट पाट की वारदातों को बदमाश अंजाम दे रहे हैं अब एक फोर वीलर गारियों की खरीदी और बेचने का व्यवसाय करने वाले दुकानदार जो 15 अप्रेल के दिन पूरे दिन की कलेक्शन कर वापस लोट रहा था तबी मदुबन चौक अंबिका पान चौप के पास शाम साड़े पाच बजे के दरम्यान चार बदमाशों ने व्यपारी विनैप पहुजा को चाकू दिखा कर उनके साथ मार पीट की और उनके पास की गारी शेन ली और उनको वहां से बगा दिया और बाद में गारी में रखे 6,90,000 रुपे निकाल कर चारों बदमाश फरार हो गए जाइस लूट की वारदात की शिकायत विनैप पहुजा ने उल्लास नगर पुली स्टेशन में दर्ज कराई और शिकायत दर्ज होते ही पुलीस भी हरकत में आई इस लूट को अंजाम देने वाले गौतम फुलवानी, करन हिमनानी, रोहित सिंग और करन तलवानी इन चारों बदमाशों को पुलीस ने गौआ से गरफतार किया है पुलीस ने इनके पास से पांच लाख रुपे भी बरामत किये है बदमाशों को अब में बारत पहुजा मेरी उमर है 25 साल मेरे साथ उस दिन राद को दिन दहारे और दिन में रात को सारे शाम को 5 सारे पांच बजे कि असे हास्ता हुआ कि मैं पूरे दिन की कलेक्शेन लेकर गर पर जा रहा था अपने भाई की दुकान का हमारा काड़ कर विज़िस है वो लेके जा रहता हो और रस्ते पे चार जनों ने मुझे गेर के मार के ये जूट बोल के कि भैकी तुमने में को कट मारी तुमने में को ऐसा करके ये ट्रैप बिचा के ये लोग ने मार के मैसे लूट के चापुआ को दिखा के ये लोग लूट के गाड़ी लेके चले गए म किसी को पैचन देता कि आप किसी को भी मैं नहीं पैचन देता सब के सब मेरे लिए नाइश फेसिस ते तो मेरे साथ हुआ, वो किसी के साथ ना हो, सब ग्रैपाडियों लोगों को सिंधी और सब जितने भी लोग है, सब को मैं बोलूँगा, कि भाई की अपना ख्याल रखे और संभल के रहे, पुलीस ने इतना वदद किया, उनके लिए मैं दिल से थैंक्यू बोलता हूँ, और हम सब करती है, और सब करती है, सब करती है, और सजा सब को देती है, 15 अप्राइल 2023 को शाम को साड़े पास बजे, 17 सक्षन उल्लस नगर 3 में, विने पहुजागर के व्यापरी है, उनका पूरानी गाड़ी खरेदी विक्री करने का व्योसा है, वो दिन बर की क्याश लेकि अप पांच यहां आने के बाद, पिछे से जो दो गाड़ी पे चार लोग सवर होके आये, उन्होंने चाको से डराधम करकर मार्किट की, और उनसे वो गाड़ी छिन ली पहले और उनको भगाया, बाद में वो गाड़ी लेके गली में गये और वहां से फिर वो डिकी से क्याश निकाले और भाग गये थे, अंप्लेनर ने ये तकरफ पुलिस सेशन में आके देने के बाद, फूरंत पुलिस हरकत में आई, देर राब तक इन लोग का रहने का ठिकाना और नाम पता चल गये थे, दूसरे दिन हम लोग को इनका ठिकाना जो है, ये प्रतनागिरी सिंदु दूर की तरफ जा रहे है, इसलिए हम लोगोंने सुपिरी की परिमिशन लगे एक टीम गोवा रवाना कर दी थी, 17 तारीक को हम लोगों को हमारे टीम जो है गोवा में उनकी सर्च ले रहे थी, फॉर्चुनेटले हमें इनने से एक आरूपी जो है, रोज सिंग लवाना, य 24 तक उनको कस्टिटी दिये है, कोडने, इन लोगो कुछ जानकर होगी जो वीदी संकर्शे बाला के उसमें से एक छोटा बच्चा है, उसने यह जानकर होगी थी, यहां लोग आते हैं, कैश लेके जाते हैं, यह जानकर होगी थी, उसने दो-चार दिन से हुआ, पालत रख रिकावरी कुछ हुई है, जो गाडिया इन लोगों ने इस्तमल की थी, उसमें से एक गाड़ी रिकावर की है, और जो डराया धमकने के लिए उन्होंने चाकु इस्तमल किया हुआ था, तो चाकु भी बारवात किया हुआ है उल्लास्ट लाइन बुलेटेन को सब्सक्राइब करें, बैल आइकोन दबाएं और देखिए उल्लास्ट लाइन बुलेटेन की निउस सबसे पहले आपके मोबाइल पर